हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आप ये देख रहे हैं सब्जियों के छिलके, आलू के टुकड़े और कुछ कच्चे चावल हैं जो मैंने पानी में भिगो दिया है। तो इसको भिगोए करीब चार पाँच दिन हो चुके हैं और अब हमारे लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार है जो मैं अपने पौधों में दूँगी। तो दोस्तों, आपको बता दूँ कि इसको घर पे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप गार्डनिंग का काम करते हैं तो किचन से जो भी फल के और सब्जियों के छिलके निकलते हैं तो उसको डस्टबिन में न डालकर आप अच्छी खासी लिक्विड फर्टिलाइज़र घर पे बना सकते हैं, वो भी बिना पैसा खर्च किए। तो देखिए, प्याज के छिलके हैं, गाजर के टुकड़े हैं, मूली पालक के जो भी पत्ते खराब थे मैंने सबको भिगो दिया था। और पौधों को खाद है, पानी है, ये सब तो हम लोग देते रहते हैं, लेकिन हम लोगों को कुछ ऐसा भी देना चाहिए जिससे हमारे पौधों की ब्रांचेस से काफ़ी हेल्दी हो और उनकी जो पत्तियाँ हैं हरी भरी हों। तो इसलिए मैंने अपने पौधों के लिए कुछ ऐसा ही बनाया दोस्तों। देखिए, तो इनके छिलके में ढेर सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। अब मैं इन सबको निकालूँगी। दोस्तों, आप ये लोग देख रहे हैं यहाँ पे कुछ अंडे के छिलके भी हैं जिसको मैंने इसमें डाल दिया था। अब मैं जो आलू के टुकड़े हैं इसको भी निकाल दे रही हूँ। इसको इसमें मिला दे रहे हैं। और अब मैं चावल के पानी को भी डाल देती हूँ। ये करीब एक जग हो गया है। तो मैं इसको डायरेक्ट अपने पौधों में नहीं दूंगी फ्रेंड्स, इसको मैं सादे पानी में मिलाऊंगी। एक करीब सात आठ लीटर पानी है। तो दोस्तों, लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है हम दो तरीके से बना सकते हैं। पहला तरीका ये है कि अगर हम इसको जो है सब्जियों के फल के छिलके उबालते हैं तो जो भी पोषक तत्व हैं पानी में जल्दी से घुल जाते हैं, तो इससे जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है जल्दी से तैयार हो जाती है। तो फिर उसको ठंडा करने के बाद इस तरह से दस लीटर, सात लीटर, आठ लीटर पानी में हम मिलाकर अपने पौधों में दे सकते हैं। देखिए, हमारा जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है तैयार है। और ख़ास बात यह है कि दोस्तों, आप इसको छन्नी से छान कर आप इसका स्प्रे बना सकते हैं पौधों के लिए। तो दोस्तों, मैं इसको हर महीने अपने पौधों में देती रहती हूँ।
देखिए। और ये सब जो बचा हुआ है, छिलका वगैरह, ये सब मैं फिर से यूज कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलेगा। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।